एक छोटी सी कतार के साथ, एक छोटी सी लाइन के साथ स्टार्ट करेंगे हम कि यदि आपको जीवन में हज़ार बार असफलताएं मिल गई हैं तो एक और प्रयास करने में क्या जाता है। तो उम्मीद कीजिए कि एक प्रयास और ज़रूर करने की कोशिश कीजिएगा, जीवन में कभी हारने की कोशिश मत कीजिएगा। तो वेलकम बैक वंस अगेन, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। और आज के इस सेशन में हम पढ़ने जा रहे हैं HUMAN HEART, यानी कि कहने का मतलब कि मानव हृदय से संबंधित हर एक एक बिंदु, हर एक एक पॉइंट हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक देख लीजिए। HUMAN HEART जो होगा, इससे जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशन में वो तो छोड़िए, उसके साथ साथ आप पूर्ण रूप से एक डॉक्टर के रूप में हर चीज़ आज समझ जाएंगे। तो शुरुआत करेंगे आज HUMAN HEARTS में। सबसे पहले हमने ये दो, अ, इमेजेस आपके सामने लगाया है और इन दोनों इमेज को आपको देखने से लग रहा होगा कि सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि इमे आखिर HUMAN HEART होता क्या है। ये जो ऊपरी भाग आपको गुलाबी कलर का दिखाई दे रहा है दोस्तों, तो इसको आप क्या समझेंगे, इसको समझेंगे कि यह फेफड़ा है, यानी कि आपका लंग्स है। और यह यानी कि मानव में दो फेफड़े होते हैं, यानी कि दो लंग्स होते हैं, एक बायां होता है और क्या होता है दायां। इसी बाएं और दाएं लंग्स के बीच में हमारा हार्ट होता है। यानी वो हार्ट की बनावट कैसे होती है, तो साधारण भाषा में कहें तो हमारी हार्ट जो होती है, हमारी उंग-, जो मुट्ठी है ना, जब मुट्ठी हम लोग ऐसे बांधते हैं इसी प्रकार की दिखाई देती है। अब रहेगी बात कि पूरे हमारे शरीर में ये आखिर हार्ट होता किधर है, ये मस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि हमारा हार्ट जो होता है वह हमारे इस ऊपर छाती वाले भाग में यानी लंग्स के बीच में हल्का सा मतलब बाएं साइड में होता है और थोड़ा सा झुका हुआ रहता है, ठीक है। अब याद रखिएगा, लगभग लाखों लोगों में से एक व्यक्ति, दो व्यक्ति ऐसे होते हैं कि कभी-कभी उनके जो ये हार्ट्स होते हैं वह बाएं ना होकर के दाएं होते हैं। ऐसे फिल्मों में भी दिखाया गया है और ये वास्तविकता भी है कि कभी-कभी बहुत सारे लोगों में से ऐसा किसी के साथ एक के साथ होता है, वरना जनरली रूप से हमारा जो हार्ट होता है वह हमारे बॉडी में लेफ्ट साइड में रहता है। तो यानी कि हार्ट क्या है, HUMAN HEART क्या है, तो हमारे शरीर में लंग्स के बीच में उपस्थित रहने वाली हमारी मुट्ठी के आकार का एक मांसपेशी आकृति जो हमारे शरीर में ब्लड को पंपिंग करने का काम करता है, यह एक पंपिंग सेट के रूप में काम करता है। इसे हम लोग HUMAN HEART के नाम से जानेंगे। ये शंक्वाकार होता है, ये थ्री डी एनिमेशन है और थ्री डी में आपको दिखाया गया है, ठीक है। एक एक करके हम एक एक चीज को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, वीडियो को बिल्कुल क्विट मत कर दीजिएगा। आइए देख लेंगे। उससे पहले कि हम आपको बताने की कोशिश करें, सबसे पहले HUMAN HEART में उपस्थित रहने वाली कुछ, अ, प्रमुख बिंदुएं हैं, उसको हम लोग देख लेते हैं। रहेगी बात कि विभिन्न जीव में देखेंगे, विभिन्न जीवों में जो HUMAN HEART होती है वह मतलब विभिन्न जीवों में HUMAN HEART नहीं, हार्ट जो होते हैं विभिन्न जीवों में अलग-अलग प्रकार के चेम्बर्स में बटे होते हैं। सबसे पहली बात आती है कि हमारा जो हृदय है वह हमारा हृदय चार चेम्बर्स में बटे होते हैं, यानी कि चार वेस में बटे होते हैं। क्या जितने भी जीव इस दुनिया में दिखाई देते हैं उन सबके चेम्बर्स यानी सबके हार्ट्स के चेम्बर्स यानी वेस में जिसको बोलते हैं, क्या वो चार चार भागों में बटे रहते हैं? तो ऐसा कतई नहीं है। सबसे पहले देख लीजिए जो मछली है, इस मछली के बारे में सबसे पहले हम लोग देख लेंगे। ये मछली का जो हार्ट्स होता है, वो मछ-, मछली का जो हार्ट चेम्बर होते हैं वे किस प्रकार से बटे होते हैं। तो मछली का हार्ट चेम्बर्स जो होता है उसमें दो चेम्बर्स होते हैं, दिखाई दे रहा ना, दो चेम्बर्स होते हैं। इसमें एक जो यहाँ से ऊपर दिखाई दे रहा है, ठीक है, और एक जो नीचे दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ऊपरी भाग, हार्ट का ऊपरी भाग, चाहे वो मनुष्य हो या कोई भी जीव हो, ऊपरी भाग जो होता है दोस्त उसको हम लोग आलिंद के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। नीचे वाला भाग जो होता है निलय के नाम से जाना जाता है। तो ऊपरी भाग क्या कहलाता है, हमारा आलिंद कहलाएगा, और निचली भाग क्या कहलाएगा, निलय कहलाएगा। देख लीजिएगा, जो आलिंद होता है उसमें चीजें आती हैं, यानी कि ब्लड आता है, आलिंद। और निलय का मतलब होता है उसको पंप करना, यानी कि आने वाली जो ब्लड्स होती है, जो कि अशुद्ध ब्लड्स बोलते हैं हम लोग उसको, जो हम लोग अशुद्ध ब्लड यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड, डीऑक्सी जो, अ, ब्लड होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं। जो आती है तो जहां आती है उसको आलिंद, और जहां से उसको पंप करके और आगे की तरफ भेजा जाता है उसको निलय कहते हैं। तो इस प्रकार से मछली में दो चेम्बर्स होते हैं, एक होता है ऊपर वाला आलिंद और नीचे वाला निलय होता है, ठीक है, यानी कि, अ, आर्ट्रियम होता है और उसके बाद वेंट्रिकल होता है। तो आर्ट्रियम और वेंट्रिकल के नाम से हम लोग इसको जानेंगे। वहीं पर बात करेंगे उभयचर के बारे में। तो दोस्त उभयचर जो होते हैं, उभयचर का मतलब होता है कि जो जीव कहाँ रहे, पानी में भी रहे और जो जीव स्थल पर भी रहे, ऐसे जीव को उभयचर जीव बोलते हैं। और एक और जीव आता है सरीसृप जीव। सरीसृप जीव का मतलब होता है जो जीव रेंग करके चलता है, जैसे सांप जो है रेंग करके चलता है। और उसके बाद उभयचर, जैसे मेढक है वह पानी में भी रह सकता है और फिर क्या स्थल पर भी रह सकता है, ऐसे जीव को उभयचर, और जो रेंग कर चलेंगे सरीसृप कहलाते हैं। जो ऐसे जीव होंगे, चाहे वो उभयचर हो चाहे आपको सरीसृप हैं, उनके जो हार्ट चेंबर होते हैं उसमें तीन हार्ट चेंबर होते हैं, ठीक है। ऊपर में दो ठो चेंबर होता है, देखिए यहां पर ये दो चेंबर होते हैं। तो ऊपरी भाग को हम लोग क्या कहते हैं, आलिंद कहते हैं, याद रखिएगा। ऊपरी भाग को हम लोग क्या कहेंगे, आलिंद कहेंगे, जिसको एट्रियम के नाम से जानते हैं। और नीचे वाला जो चेंबर होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वेंट्रिकल कहते हैं, यानी कि निलय कहते हैं। कभी भी किसी भी जीव का जो हार्ट है वह आलिंद जो होगा वह थोड़ा कमजोर होगा, लेकिन निलय जो होगा उसकी मांसपेशी थोड़ा सा मजबूत होती है, क्योंकि इसका काम क्या है, धक्का देकर के ऊपर पहुंचाना। तो इसमें ताकत होगी तभी तो ये ऊपर धक्का देकर के पहुंचाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा कि ऊपर जो होता है मांसपेशी कमजोर होता है आलिंद का, निलय का मांसपेशी थोड़ा सा मोटा होता है और थोड़ा ऊपर की तरफ मतलब स्ट्रांग होता है। उसके बाद मानव हृदय आता है, दिखाई दे रहा है ना, मानव हृदय चार वेस्पों में बटा रहता है, चार भागों में बटा रहता है, ठीक है। इसको स्टेप्स के माध्यम से चार प्रकार से ऐसे कड़ी एक मांसपेशी होती है जिसके द्वारा इसको चार भागों में ऐसे तोड़ दिया गया रहता है। इन सबको हम समझाएंगे। पहले आप ये जरूर जान जाइए कि मछली में तीन चैम्बर, उसके बाद सर-, सरीसृप या उभयचर में, सॉरी, म-, मछली में दो चैम्बर, अ, सरीसृप और जो उभयचर होते हैं इसमें तीन चैम्बर होते हैं। और मनुष्य जो हैं, हम लोग हैं, इस हमारे हार्ट में जो चैम्बर्स होते हैं उनकी संख्याएं चार होती है। हम लोग मुख्य रूप से आज के इस वीडियो में चैम्बर्स यानी कि मनुष्य के बारे में पढ़ने वाले हैं, मनुष्य की हार्ट का। तो सबसे पहले मनुष्य, मनुष्य की हार्ट हम पढ़ने जाएं तो प्रमुख बिंदु हार्ट से संबंधित ये है।
कि प्रतिवर्ष, याद रखिएगा, प्रतिवर्ष यानी कि हृदय दिवस मनाया जाता है। तो प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि बताइए कि वर्ल्ड हार्ट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो वर्ल्ड हार्ट डे जो होता है 29 सितंबर को प्रतिवर्ष सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये बात क्लियर हो गया कि प्रतिवर्ष हार्ट डे कब मनाया जाएगा, 29 सितंबर को। ये कई बार एग्जामिनेशन नीट इत्यादि में पूछा गया है। कहता है कि हृदय का प्रथम सफल प्रत्यारोपण किसके द्वारा किया गया। प्रत्यारोपण का मतलब होता है कि हृदय को यानी कि ऑपरेट कर देना और दूसरा उसमें हृदय लगाना या उसको व्यवस्थित करना, ठीक है। तो प्रथम जो हृदय का प्रत्यारोपण हुआ वह एक साउथ अफ्रीका के जो है जीव वैज्ञानिक थे या डॉक्टर के हैं। तो डॉक्टर साहब ने सबसे पहले प्रथम बार जो है एक केप टाउन साउथ अफ्रीका के रहने वाले एक डॉक्टर हैं जिनका नाम है क्रिश्चियन बोनार्ड। याद रखेंगे क्रिश्चियन बोनार्ड के द्वारा सबसे पहले एक दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, याद रखेंगे 1 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को सबसे पहले क्रिश्चियन बोनार्ड के द्वारा हृदय का सफल जो है प्रतिरोपण किया गया था, याद रखेंगे। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि आखिर क्रिश्चियन बोनार्ड जो इतने बड़े वैज्ञानिक हैं, जो इतने बड़े जीव वैज्ञानिक हैं या इतना बड़े डॉक्टर हैं, आखिर वो थे कैसे, उनके बारे में ही पढ़ना मस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो थोड़ा सा आइए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। ये वो चित्र हैं जिनको हम लोग बोनार्ड 1972 में ये शायद पिक्चर्स वगैरह लिए गए हैं, उस समय की बात है। देखेंगे 8 नवंबर उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को इनका जन्म हुआ ब्यूफोर्ट वेस्ट के प्रांत, याद रखें के प्रांत दक्षिण अफ्रीका संघ में उपस्थित है। यानी कि इनका जो जन्म हुआ क्रिश्चियन बोनार्ड का, वो कहाँ हुआ है, वह केप में हुआ, केप टाउन में। और ये केप टाउन जो भी लोग क्रिकेट वगैरह देखते होंगे उनको केप टाउन में बहुत बेहतर स्टेडियम्स इत्यादि है। वहाँ पर आईपीएल मैच भी एक बार जो कोरोना के समय हमारे भारत में नहीं हो पाया था तो वहाँ पर किया गया था। तो याद रखेंगे वहीं से ये बिलोंग्स करते हैं, ठीक है। हालांकि अब इनकी मृत्यु लगभग अठहत्तर साल की उम्र में हो चुकी है, 2001 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई है। और प्रोफाइल फोटो है जिसको मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है। सबसे पहले आइए देख लेते हैं जहां पर इन्होंने क्या किया, ये प्रत्यारोपण किया था हार्ट का, जहां पर उन्होंने सबसे पहले प्रत्यारोपण किया था उस अस्पताल का नाम था ग्रूट शूर अस्पताल। याद रखेंगे ग्रूट शूर अस्पताल वैसा अस्पताल है साउथ अफ्रीका का जो केप टाउन में था, वहीं पर इन्होंने सबसे पहले एक व्यक्ति का क्या किया था, सफल हार्ट का जो है प्रत्यारोपण किया था, ठीक है। हार्ट का दूसरा हार्ट उसमें लगाए गए थे। लेकिन सबसे दुख की बात यह है कि रोगी व्यक्ति सिर्फ 18 दिन जीवित रहा। लेकिन याद रखिए ये शुरुआती दौर था, 18 दिन बहुत होते हैं साहब, याद रखिएगा। जिसको जिंदगी का एक दिन लाले पड़े हों और उनको 18 दिन अगर जीवित रख दी जाती है और प्रथम प्रयास में, तो इस प्रकार से ये अपने आप में एक बहुत बड़ी सफलता मानी जाएगी। तो सबसे पहले थी गुरु, ग्रूट शूर अस्पताल केप टाउन में सबसे पहले हृदय का सफल प्रत्यारोपण जो है क्रिश्चियन बोनार्ड के द्वारा 1 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में की जाती है।
अब आइए देख लेते हैं, चूंकि हम लोग ठहरे भारतीय और भारतीय लोग हम लोग ज़्यादा सीखने में ज़्यादा समय नहीं लेते हैं। हम लोग बिल्कुल कहीं कुछ दिखा दीजिए, अगर एरोप्लेन बन रहा है तो हम अगर इंजन नहीं बनाए तो ऊपरी खोखा जरूर बना करके रख देंगे, बट ऐसी कुछ बात नहीं है। ठीक लगभग एक साल के बाद हमारे भारत में भी यह काम करके दिखाया गया, यानी कि हमारा भारत भी सफल हृदय का एक प्रत्यारोपण करने में बिल्कुल आगे हो गया, यानी कि निकल गया आगे। वह जगह था जो है मुंबई, याद रखें मुंबई के एक डॉक्टर हैं, यानी कि मुंबई एक अस्पताल है केम हॉस्पिटल, याद रखेंगे केम हॉस्पिटल में डॉक्टर पी के सेन, याद रखेंगे डॉक्टर पी के सेन के द्वारा सबसे पहले हृदय प्रत्यारोपण भारत में किया गया था और वह हॉस्पिटल का नाम था केम हॉस्पिटल। याद रखेंगे केम हॉस्पिटल मुंबई के में जो है डॉक्टर पी के सेन के द्वारा सफल जो है हृदय प्रत्यारोपण भारत में किया गया था। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। सबसे बड़ी बात है कि जो प्रथम दस ठो ऑपरेशन या दस ठो जो प्रत्यारोपण किया गया किस चीज़ का, हार्ट का, क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा या उनकी टीम के द्वारा, प्रथम दस जो रिपोर्ट लिए जाते हैं उसमें से चार रोगी ऐसे हुए, प्रथम जो दस इन्होंने इन लोगों ने प्रत्यारोपण किया उसमें प्रथम चार जो ऐसे हैं जो लगभग एक साल से अधिक तक जीवित रहे, ठीक है। और एक व्यक्ति है जो तेईस तेरह दिन जीवित रहा था, एक व्यक्ति अठारह, पहला व्यक्ति तो अठारह दिन जीवित रहा, एक व्यक्ति तेरह दिन जीवित रहा और चार व्यक्ति ऐसे थे जो एक साल से अधिक दिन तक जीवित रहे। डॉक्टर पी के सेन जो हैं, याद रखेंगे वो हमारे भारत से हैं। सबसे अधिक दिन तक जीवित रहा कोई व्यक्ति तो तेईस वर्ष, सबसे अधिकतम तेईस वर्ष जो प्रथम दस इन लोगों के द्वारा किया गया था हृदय प्रत्यारोपण में से, ये एक सफल आंकड़ा था। दोस्तों आइए बढ़ते चलते हैं, हमने इस चीज़ को पढ़ा दिया है आप लोगों को। अब आइए ह्यूमन बॉडी में हम लोग कैसे कैसे इसको जानने की कोशिश करेंगे। सबसे बड़ी चीज़ आ जाती है कि स्टूडेंट्स बड़ी कंफ्यूजन होते हैं इसका चित्र बनाने में। कुछ नहीं करना है, आप क्या कीजिएगा ना, इस तरीके से एक बना दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इस तरीके से बना दीजिएगा और इसको ऐसे कर दीजिएगा, लगभग हो जाएगा। और इसी को ऐसे थोड़ा सा इस तरीके से आप लेकर चले आइएगा, ठीक है। और उसके बाद एक नली जो है इधर से इसमें लेकर आ जाइएगा, एक नली यहाँ से लेकर चले जाइएगा, दो नलियाँ यहाँ से निकाल दीजिएगा, ठीक है। और एक नली जो है इधर से ला करके आप इसमें कर दीजिएगा, ठीक है। एक नली यहाँ से ऐसे लेकर चले जाइएगा, एक नली को इधर से इसी में लेकर चले जाइएगा और एक दूसरी नली जो होगी वो इस तरीके से लेकर के चले आइएगा। ये आपको उम्मीद करते हैं। और इसमें चेम्बर्स बांट दिया जाएगा इस तरीके से, और इसमें जो ये वाली नली आएगी वो इसमें आ जाएगी, देख लीजिए यहाँ से, और ये इसी में आकर के खुल जाएगी और एक जो होगा इस तरीके से खुल जाएगा, देख लीजिए। अब इसी को क्या कर दीजिएगा, इसको हम लोग हार्ट के रूप में समझ जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से बना सकते हैं इसमें, देख लीजिएगा ये चार चेंबर हो जाते हैं। इस चित्र के माध्यम से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चेम्बर्स देख लीजिएगा, एक ये आकृति है, एक यह जो संरचना है, इसको चार भागों में बांट देती है, देख लेंगे यहाँ से, और एक ठो इस तरीके से आप चले आइए, एक इधर से और एक इधर से। इस प्रकार से हमारे हृदय में चार चेम्बर्स बन जाते हैं, ठीक है। चार चेम्बर्स होते हैं हमारे हृदय में, याद रखिएगा। उन चारों चेम्बर्स के नाम सबसे पहले जानने जरूरी हैं, फिर मैं आपको समझाऊंगा किधर से ब्लड आता है, किधर जाता है, किधर से निकलता है, महाशिरा क्या होता है, महाधमनी क्या होता है, धमनी क्या होता है, सिराएं क्या है, फुफ्फुस क्या है, फुफ्फुस सिरा क्या है, सब एक एक करके समझाएंगे। जरूरत पड़ेगी तो अंग्रेजी में भी एक्सप्लेन हम कर देंगे। सबसे पहले देख लीजिए, हमारा हृदय जो होता है कितने चैम्बर्स में बटा होता है, चार चैम्बर्स में। उन चारों चैम्बर्स में सबसे पहले हम लोग देखेंगे, जैसे ये वाला भाग यहां से आइए, सबसे पहले जो चार चैम्बर्स हम लोग इस तरीके से देखेंगे, ये इधर वाला दाया आलिंद कहलाता है। दाया आलिंद को हम लोग जो है राइट एट्रियम के नाम से जानते हैं। दाया आलिंद को राइट एट्रियम के नाम से जानते हैं। थोड़ा सा इस पिक्चर को और हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि हम आपको इसको भी समझाने में आसानी पूर्वक हमें आसानी हो पाए और हम आपको समझा पाएँ। ठीक है, देख लीजिए ये वाला दाया आलिंद, इसी को अंग्रेजी में यहाँ से दिखाई देना राइट एट्रियम के नाम से जानते हैं। ठीक है, उसके बाद नीचे वाला जो आता है यह होता है, इसको हम लोग दक्षिणी निलय या यूं कहें कि दाया जो निलय होता है उस नाम से जानते हैं। दाया निलय को हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग दाया निलय को यहाँ पर राइट वेंट्रिकल बोलेंगे, यानी कि ये राइट वेंट्रिकल है। याद रखेंगे ये वाला क्या है, राइट एट्रियम है, और ये वाला क्या है, राइट जो है वेंट्रिकल है। समझिए, ये दाया आलिंद, ये बाया आलिंद, ठीक है, सॉरी ये दाया निलय, और ये हुआ बाया आलिंद और ये बाया निलय। अब रही बात समझिए कि सबसे पहले इनका नाम कैसे याद रखेंगे। आ मतलब होता है आने देने वाला, ठीक है, लिंद माने अपने में, तो जो अपने में आने दे वो आलिंद कहलाता है। ठीक है, तो जहां पर ब्लड आ रहा हो उसको आलिंद कहेंगे, तो जहां पर शुद्ध ब्लड आ रहा हो वह बायां आलिंद कहलाएगा। ठीक है, और जहां पर अशुद्ध आ रहा हो वह उसको हम लोग दायां आलिंद कहेंगे। तो दायां आलिंद में हमारा ब्लड पूरे शरीर से अशुद्ध ब्लड आता है, जिसको हम लोग इस भाग को कहेंगे। ठीक है, उसके बाद यहां पर देखिए, यहां पर बल्ब होता है, याद रखिएगा। आपने आरसी देखा होगा, एक आरसी समझ रहे हैं हम लोग बिहार से बिलोंग्स करते हैं ना, तो इसमें आरसी एक चीज होता है, जैसे कि मछली बजाने वाला एक ऐसे आरसी जो होता है जिसको डोखा वगैरह भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, ऐसे जाने के लिए रास्ता तो होता है, मछली अंदर चली जाती है, लेकिन उधर से वो निकल नहीं पाती है। ठीक है, इस प्रकार से उसकी बनावट होती है। उसी तरीके से हमारे शरीर में जो होता है, ब्लड आने के बाद निकलने का चांस नहीं होता है, इसको हम लोग वाल्व के नाम से जानते हैं। वाल्व देख लीजिएगा। अब आइए देख लेते हैं, सबसे पहले ये रहेगा दाया आलिंद, ये रहेगा दाया निलय, ये रहेगा बाया आलिंद, ये रहेगा बाया निलय। ठीक है, ये देखिएगा, ये वाला जो पंप आपको दिखाई दे रहा है, ये जो नस आपको दिखाई दे रही है, इसको हम लोग ऊर्ध्व महाशिरा कहते हैं, यानी कि ऊपरी महाशिरा। और ये वाली जो दिखाई दे रही है इसको निम्न महाशिरा, अर्थात नीचे वाला महाशिरा। महाशिरा क्या करती है, हमारे शरीर में चारों तरफ से अशुद्ध जो ब्लड होते हैं उसको खींच तान करके इसी जो है, इसी पाइप के माध्यम से, इसी के माध्यम से हमारे इस आलिंद में पहुंचाया जाता है, यानी कि आलिंद इसके अंदर लिंद किया जाता है, मंगाया जाता है। ठीक है, ये नीला प्रकार का है तो नीला वाला अशुद्ध को सूचित करेगा, और उसके बाद हम लोग जो भी रेड पढ़ेंगे वो शुद्ध को बताएगा। अब आइए, ऊर्ध्व महाशिरा, इसको हम लोग सुपीरियर वेना कावा कहते हैं, अंग्रेजी में इसको सुपीरियर वेना कावा, और नीचे वाला को इंफीरियर वेना कावा कहते हैं। तो देख लीजिएगा, ऊर्ध्व यानी कि सुपीरियर वेना कावा से और उसके बाद क्या हमारे पास इंफीरियर वेना कावा से, दोनों के माध्यम से दाया अलिंद में ब्लड पहुंचता है। बने रहिएगा, एक भी बिंदु आप छोड़िएगा नहीं और हम स्पष्ट कर देंगे। जैसे ही इस दाया अलिंद में ब्लड अशुद्ध पहुंच जाता है तो देखिए यहां पर एक छिद्र है ऐसे, इसी को वल्व कहते हैं। ये बल्ब क्या होता है, इस पर दबाव बढ़ता है और ये खुल जाता है, जैसे कि ये ऐसे रहता है, ठीक है। और जैसे इस पर दबाव बढ़ेगा तो ऐसे खुल जाएगा। लेकिन अगर जो ब्लड इसमें आ गया ऐसे और इसे खुल गया, अब फिर ये चाहेगा कि ब्लड हम इसमें से निकल जाए, तब तक ये जाकर के ऐसे ज्वाइंट हो जाता है, ये आगे नहीं बढ़ने देता है, ठीक है। तो इतना मतलब समझिएगा कि ये ब्लड इसमें आ गया, आने के बाद यह वल्व खुला और उसके बाद दक्षिणी निलय में या यूं कहें कि दाया निलय में चला गया। अब दाया निलय में चला गया तो ये तो निकलने की कोशिश करेगा, तो दाया निलय का क्या काम होता है, एकदम पंप करना काम होता है। नीचे वाला मांसपेशी मजबूत होता है, इसको कहता है कि पंप होकर के जाओ, यानी कि जाओ यहां से या हटो, यानी कि अब हटो तुम, इसमें ऑलरेडी बहुत ज्यादा जगह हो गया, तो ये जगह खोजता है। तो ऐसे जब मारता है ना, ऐसे ऐसे मारता है तो फिर यहां पर बल्ब होता है, याद रखेंगे एक साइड में दो बल्ब होते हैं, याद रखिएगा। एक तो होता है अलिंद और निलय के बीच में, और एक तो बल्ब जो होता है वो जो होता है यानी कि हमारे पास जो नली होती है जिसको फुफ्फुस धमनी कहते हैं उसमें होता है। तो जैसे ये पंप मारता है दक्षिण निलय यानी कि दायां निलय जो होता है पंप करता है, तो ये ब्लड इसमें घुस जाता है और घुसने के बाद ये चला जाता है। देखिए इसका रंग कैसा है, नीला प्रकार का है, ठीक है। ये चला जाएगा और जाने के बाद ये हमारा हमारे किससे जुड़ा रहेगा, देखिए एक तो इधर से निकला है, ये चला जाएगा हमारे फेफड़ा में। अब फेफड़ा में जब जाएगा तो फेफड़ा में ऑलरेडी हम सांस लेकर के क्या रखे हुए हैं, ऑक्सीजन रखे हुए हैं, तो जाएगा और ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा, ठीक है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन इत्यादि, समझ रहे हैं ना। ये हीमोग्लोबिन और ऑक्सी ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा। जब उधर से उसको ऑक्सीजन मिल जाएगा तो ऑक्सीजन वाला ब्लड अब जो शुद्ध ब्लड कहलाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड क्या था, अशुद्ध ब्लड था। अब ये ऑक्सीजन जैसे ही इसको मतलब हमारे लंग्स ने दे दिया, यानी कि हमारे फेफड़ा ने दे दिया, तो अब ये क्या हो गए, अब ये हो गए आपके पास शुद्ध ब्लड। अब वो शुद्ध ब्लड कहां से आएंगे, उसी फुफ मतलब आपका जो फेफड़ा है उसी से फुफ्फुस सीरा जुड़ा रहेगा, याद रखिएगा फुफ्फुस। अब वो सीरा जुड़ा रहेगा, उसके माध्यम से फुफ्फुस सीरा के माध्यम से क्या होगा, अब ये ब्लड उस लंग्स में से यानी कि फेफड़ा में से इसमें से घुसना शुरू करेगा। देखिए यहां पर, ठीक है, यहां पर देखिए दो ठो पाइप है, इसी में आकर के अब यहां पर गिर जाएगा, ठीक है, गिरना शुरू करेगा। गिरने के बाद ये भर ये जाएगा, तब तक फिर इसमें से डब कर जाएगा इसमें, ठीक है। यानी कि सबसे पहले दायां अलिंद में क्या होता है, अशुद्ध ब्लड पहुंचता है, उसको पंप कौन करता है, दक्षिण बायां निलय कहां पर, फुफ्फुस सीरा में, आ फुफ्फुस सॉरी फुफ्फुस धमनी में। आ फुफ्फुस धमनी क्या करता है, ले करके कहां जाता है, लंग्स में। आ लंग्स क्या करता है, उसको ऑक्सीजनेट कर देता है। ऑक्सीजनेट करने के बाद वो कहां आता है, फुफ्फुस सीरा से। आ फुफ्फुस सीरा के बाद कहां चलाता है, बायां अलिंद में। बायां अलिंद में वजन पड़ता है तो फिर यहां पर एक बल्ब होता है, बल्ब क्या होता है, खुलता है। आ खुलने के बाद वो कहां चलाता है, बायां निलय में, यानी कि नीचे वाला जो निलय है इसमें चला आया। अब ये एकदम सुपर ब्लड हो चुका है, जबरदस्त ब्लड। अब कहेगा भैया तुमने हमको दिया शुद्ध अशुद्ध ब्लड, ये कहा कि हाँ दिया, देने के बाद हमने क्या किया, फुफ्फुस धमनी से भेज दिया, कौना के भेजा, कहा कि फेफड़ा को भेज दिया। फेफड़ा क्या किया हमारे ब्लड का, तो कहा कि फेफड़ा हम उसको, फेफड़ा बोला कि हाँ हम बिल्कुल उसको शुद्ध कर दिए, जो भी आप लोग भेजे थे उसको कार्बन डाइऑक्साइड हटा करके ऑक्सीजन उसको दे दिए हैं, ठीक है। ऑक्सीजन देने के बाद तो कहा कि तू क्या किया रे, तो कहा कि फुफ्फुस फुफ्फुस सिरा तू क्या किया, कहा कि हम तो लेकर के आए हैं, और लेकर के आए हैं तो कहाँ रखे हो, तो भैया वाम निलय में आलिंद में हमारा काम था, उसको ले जाकर छोड़ दिया। अब ओकरा से पूछ लीजिए वो क्या किया था। ये क्या कहेगा कि भैया तोरा के जब मिला बाया अलिंद, बताओ तोरा के जब मिल गया ब्लड तो तू क्या किया, तो ये कहेगा कि भाई नीचे की तरफ हमने भेज दिया, बाया निलय से पूछो, यानी कि बाया निलय निचला निलय से पूछो, निलय कहेगा तुम क्या किया, तो मैंने क्या किया, मैं अपने पास थोड़ी रखूंगा, ये सब तो लगातार ब्लड दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम भी चढ़ा दिए उसको, तो चढ़ा दिए ऐसा। देख लीजिए इसमें से यहां से देख लीजिए, यहां पर एक और है तो पाइप जुड़ा हुआ है, ठीक है, इसी का नाम है महाधमनी, और इस महाधमनी से कई प्रकार की धमनियां निकली रहती है। तो कहा कि हमने यहां पर जो बल्ब था उससे मैंने चढ़ा दिया और यहां पर लेकर के चला गया। तो बोला कि तब रे महाधमनी तू क्या किया, तब हम क्या करेंगे, पीछे से एकदम ब्लड दिए रह रहा है कि इसको भेजिए, तो हम जितना जितना ब्रांच यहाँ पर दिए थे जिसको धमनी कहते हैं, उस सब धमनी को हमने क्या कहा, ले जाओ ले जाओ। तो तू क्या किया रे सब धमनी वाला, तो धमनी बोलेगा कि नहीं, अब हम क्या किए, पूरे ब्लड को पूरा शरीर में धर करके नचा दिए एकदम चारों तरफ, एकदम ले लो जिसको जिसको एकदम ब्लड चाहिए, पूरा कोशिका को दे दिए। कोशिका कहा कि हाँ अब मेरा काम हुआ। अब कोशिका ने क्या किया कि कोशिका चारों तरफ से अपना शरीर में जो ग्लूकोज इत्यादि के माध्यम से ऊर्जा बनने वाला है उसमें पूरा उसने इस्तेमाल किया। इस्तेमाल करने के बाद थक हार गया, फिर वो कार्बन डाइऑक्साइड चारों तरफ से पूरे बॉडी में, फिर कार्बन डाइऑक्साइड वाला मतलब जो ब्लड है वो नीला नीला ब्लड, यानी कि अब कार्बन डाइऑक्साइड वाला फिर चल दिया है, चलो कहाँ चलोगे, तो फिर कहा कि भैया फिर चलो वहाँ पर, अब फिर तुमको इस्तेमाल किया जाएगा। यही प्रक्रिया चलते रहती है, इसी को हम लोग ब्लड सर्कुलेशन के नाम से जानते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये बात बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। धमनी क्या करता है, शुद्ध ब्लड को। महाधमनी क्या करता है, उसे कई धमनियां। और फुफ्फुस धमनी क्या करेगा, तो अशुद्ध ब्लड को। फुफ्फुस शिरा क्या करेगा, तो शुद्ध ब्लड को। याद रखिएगा कितने बल्ब होते हैं हमारे शरीर में, यानी कि हार्ट में, तो हमारे हार्ट में बल्बों की संख्याएं कितनी होती है, चार गो होती है। एक देख लीजिए यहां पर है, एक बल्ब देख लीजिए, पहले एक मिनट देखते चलिए, यहां पर एक बल्ब है, ये वाला एक बल्ब है, दो बल्ब, एक वाला महाधमनी में है, एक यहां पर फुफ्फुस धमनी में है, ठीक है। और उसके बाद यहां पर ये से चार बल्ब होते हैं, ठीक है, खराब नहीं होना चाहिए। अंग्रेजी में देख लीजिएगा, ये जो आपके पास सुपीरियर वेना कावा बोलते हैं, उसके बाद अपर है, और ये क्या है मतलब ऊपर वाला है, ये नीचे वाला है, ठीक है। उसके बाद ये वाला राइट वेंट्रिकल बोलते हैं और इसको लेफ्ट वेंट्रिकल कहते हैं, ठीक है। ये लेफ्ट एट्रियम है और उसके बाद ये राइट एट्रियम है। उसके बाद ये पल्मोनरी वेन्स है जिसको हम लोग फुफ्फुस सीरा कह रहे हैं और पल्मोनरी क्या है, आर्टरी है, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी है। दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ ये है ना कि कभी-कभी आदमी को हार्ट अटैक आ जाता है। याद रखिएगा, हार्ट एक कोरोनरी धर्म धमनी होता है, हमारे शरीर में एक कोरोनरी धमनी होता है। अगर कोरोन-, कोरोनरी धर्म जो ये होता है, अ, कोरोनरी क्या बोलेंगे धमनी, यानी कि कोरोनरी अंग्रेजी में कहें तो कोरोनरी जो आर्टरी होता है वो कोरोनरी आर्टरी अगर प्रभावित हो जाए तो याद रखिएगा हार्ट अटैक की समस्या आ जाती है। तो उम्मीद करते हैं कि ये बातें बिल्कुल समझ में आ गया होगा और आप अच्छे तरीके से, अ, हार्ट पंपिंग पढ़ लिए होंगे। एक बार देख लीजिए कि कैसे कैसे प्रक्रिया होती है। सबसे पहले बताइए कहाँ आती है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और तब जा करके आपको समझाएंगे। सबसे पहले इसको देख लीजिए। सबसे पहले ब्लड कहाँ आ गया? महाशिरा से। महाशिरा से ब्लड कहाँ पहुंचता है? दाया अलिंद में। दाया अलिंद किसको भेजता है? दाया निलय को। दाया निलय किसको भेजता है? फुफ्फुस धमनी को। फुफ्फुस धमनी कहाँ भेजेगा? फेफड़ा को। फेफड़ा उसको क्या करेगा? ऑक्सीजनेट करेगा। ऑक्सीजनेट करेगा तो क्या हो जाएगा? शुद्ध ब्लड हो जाएगा। और शुद्ध ब्लड को फेफड़ा कहाँ भेजेगा? फुफ्फुस शिरा से, यानी कि प्यूरिफायर ब्लड होता है। फुफ्फुस शिरा कहाँ भेजेगा? बाया आलिंद को। क्या हुआ है? धम महाधमनी को। महाधमनी से क्या निकली होगी? धमनी। धमनी के बाद कहाँ पहुंचे? कोशिका। और कोशिका से कहाँ चले जाएगा? सीरा। और महासीरा में फिर प्रवेश करेगा। और महा-, महासीरा में प्रवेश करने के बाद फिर से इसका काम प्यूरिफायरिंग शुरू हो जाता है। इससे पहले देख लीजिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन क्या पूछता है कि बताइए ये जो फुफ्फुस और, अ, जो सॉरी ये दाया आलिंद और बाया जो दाया निलय होता है, इनके बीच में जो ये, ये जो होता है ना बल्ब, वो कैसा होता है? तो याद रखेंगे ये त्रिवलन होता है, यानी कि तीन कोणीय होगा, यानी कि त्रिवलन होगा। तो त्रिवलन किधर होता है? इधर। और द्विक पट्टी किधर होती है? तो याद रखेंगे जो उधर बायां वाला होता है उसमें द्विकपट होता है और इधर वाला तीन कपटीय होता है, ठीक है। याद रखेंगे तीन, अ, तीन रूपों में, यानी कि अलग-अलग होता है, समझ लीजिएगा। इसी महाधमनी से, हमारी धमनी से जो धमनियां यहाँ से निकली होती है उसी के द्वारा हम लोग को चेक किया जाता है कि क्या हाल है आपका स्टेथोस्कोप के माध्यम से। आगे देख लीजिएगा क्या करेंगे। सबसे पहले महाशिरा नीचे से ऊपर इसमें आया, ठीक है। उसके बाद इसने इसको भेजा, उसके बाद भेजने के बाद इसने भेजा, इसको किस किसके पास भेजा गया? फेफड़ा के पास। फेफड़ा ने किसके पास भेजा? फिर फुफ्फुस के पास, फुफ्फुस शिरा के पास। फुफ्फुस शिरा किसको भेजा? दयालिंद के पास। दयालिंद ने क्या किया? बाया निलय को। बाया निलय ने क्या कहाँ धकेल दिया? बाया निलय ने धकेल दिया महाधमनी को। महाधमनी ने किसको धकेला? धमनी को। धमनी फिर कहाँ भेज दी? कोशिका को। कोशिका फिर उसका उपयोग करके फिर कहाँ भेज दिया? लीजिए महाशिरा के पास भेज दिया। उम्मीद करते हैं कि ये बिंदु आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गए होंगे। शुक्रिया, मिलेंगे अपने नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।